Michael Jackson का जन्म 29 अगस्त उन्नीस सौ अट्ठावन को अमेरिका के इंडियाना राज्य में हुआ था। उनकी मां कैथरीन जैक्सन और पिता जोसेफ जैक्सन हैं। Michael Jackson एक अमेरिकी सिंगर, गीतकार, डांसर और परोपकारी व्यक्ति थे। उन्हें King of Pop के नाम से भी जाना जाता है। Michael Jackson ने दो बार शादी की थी। लीसा मैरी प्रेस्ली उनकी पहली और डेब्बी रोवे उनकी दूसरी पत्नी थी, लेकिन दोनों ही बार उनका तलाक हो गया। उनके दो बच्चे हैं, प्रिंस जैक्सन और पेरिस जैक्सन। इनके अलावा Michael Jackson का एक और बेटा बिगी जैक्सन भी है, जो सरोगेसी द्वारा पैदा हुआ। उनकी मून वॉक, डांस मूव आज भी पूरी दुनिया में सबसे मशहूर हैं। वैसे तो Michael Jackson ने कई एल्बम और इवेंट किए, लेकिन उनका थ्रिलर नामक एल्बम आज भी सबसे ज्यादा बिकने वाला एल्बम है। Michael Jackson जीवन भर विवादों में घिरे रहे थे। Michael Jackson 150 साल जीना चाहते थे, इसलिए उन्होंने 12 डॉक्टर रखे थे जो उनको एक बेहतर लाइफस्टाइल जीने में मदद करते थे। वे लैब टेस्टेड खाना खाते थे। वो रोजाना ऑक्सीजन चैम्बर में सोते थे और घर पर ही लेबोरेटरी बनवाकर लंबा जीवन जीने के लिए पर्सनल रिसर्च करवाते थे। Michael Jackson का यह भी मानना था कि दुनिया में एक समय ऐसा जरूर आएगा जब मरे हुए लोगों को जिंदा करना साइंस की मदद से पॉसिबल होगा। Michael Jackson दुनिया के सबसे मशहूर सिंगर माने जाते हैं, जिनके नाम पर उनतालीस गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड हैं। 25 जून 2009 को Michael Jackson अपने लॉस एंजल्स स्थित होमस्टेड में थे। उन्हें अपनी आने वाली concert series this is it की तैयारी करनी थी। Michael Jackson को लंबे समय से नींद न आने की समस्या थी, जिसके लिए वे कई दवाइयों का उपयोग करते थे। इसलिए Michael Jackson के निजी चिकित्सक डॉक्टर कॉनराड मरे उन्हें रात भर प्रोपोफोल और बेंजोडाइजेपीन की खुराक दे रहे थे ताकि वे सो सकें। फिर सुबह करीब दस बजकर चालीस मिनट पर डॉक्टर मरे ने Michael Jackson को प्रोपोफोल की खुराक दी और लगभग ग्यारह बजे उन्हें सोने के लिए अकेला छोड़कर बाहर चले गए। जब वो वापस आए तो देखा कि Michael Jackson सांस नहीं ले रहे थे, तो डॉक्टर मरे ने तुरंत उन्हें सीपीआर देना शुरू की और 911 पर कॉल किया। आपातकालीन सेवाएं तुरंत वहां पहुंची। डॉक्टर उन्हें तुरंत यूसीएलए मेडिकल सेंटर अस्पताल लेकर पहुंचे। अस्पताल पहुंचने पर डॉक्टरों ने लगभग दो घंटे तक Michael Jackson को पुनर्जीवित करने की कोशिश की, लेकिन वे सफल नहीं हो सके। दोपहर दो बजकर छब्बीस मिनट पर Michael Jackson को यूसीएलए मेडिकल सेंटर में मृत घोषित कर दिया गया।
इस प्रकार 150 साल जीने की इच्छा रखने वाले माइकल जैक्सन की मौत 50 साल की उम्र में 25 जून 2009 को अमेरिका के लॉस एंजल्स शहर में हुई। उनकी मृत्यु के बाद 7 जुलाई 2009 को एक सार्वजनिक स्मारक सेवा का आयोजन किया गया था और इसके बाद उन्हें एक निजी समारोह में कैलिफोर्निया के फॉरेस्ट लॉन मेमोरियल पार्क में दफनाया गया। माइकल जैक्सन को सोने के ताबूत में दफनाया गया था। उनके फ्यूनरल में आठ करोड़ रुपए खर्च हुए थे। लॉस एंजल्स काउंटी कोरोनर ने एक विस्तृत पोस्टमार्टम जांच की और जांच में पाया गया कि माइकल जैक्सन की मृत्यु तीव्र प्रोपोफोल और बेंजोडाइजेपीन नशे के ओवरडोज के कारण हुई है। इसे होमिसाइड करार दिया गया। इसके बाद डॉक्टर कॉनराड मरे पर अनैच्छिक हत्या का आरोप लगाया गया। डॉक्टर मरे को बिना उचित चिकित्सा निगरानी के माइकल जैक्सन को प्रोपोफोल और बेंजाडाइजेपीन देने के आरोप में दोषी ठहराया गया और 7 नवंबर 2011 को उन्हें चार साल की जेल की सजा सुनाई गई। माइकल जैक्सन की मृत्यु के दिन की ये घटनाएं और परिस्थितियां दिखाती हैं कि उनकी असमय मृत्यु कितनी त्रासद और विवादास्पद थी। उनका जाना संगीत जगत के लिए एक बड़ी क्षति थी। उनकी विरासत आज भी जीवित है।